तो उम्मीद करता हूँ बच्चों सब ठीक होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे, निरंतर प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि प्रयास करने से ही सफलता मिलेगी। अगर एक बार की असफलता को देख के आप तैयारी को छोड़ दोगे तो फिर आप प्रयास नहीं कर रहे, क्योंकि हमें लगातार लगातार डेस्परेट रहना है अपनी उस पोजीशन पाने के लिए जो हमें चाहिए, यानी हमें आईएएस बनना है तो बस बनना है। कठिनाइयाँ हज़ार आएंगी, लाख भी आए, करोड़ भी आए, बट एक्चुअली तो हर डे कठिनाई है, आपको पता है, हर डे कठिनाई है, हर डे एक चैलेंज है आपके लिए। अब उस चैलेंज को कैसे पार करना है, कैसे लेना है, वो आपके हाथ में, या उस चैलेंज को कैसे एक्सेप्ट करना है वो भी आपके हाथ में। मैं ये कहूँ कि थोड़ा बहुत पढ़ेंगे तो हो जाएगा, बिल्कुल भी नहीं होने वाला, बिकॉज अभी हम 2015 से लेकर 2020 के पेपर डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। बट अगर मैं ये कहूँ कि 2023 का एग्ज़ाम किस लेवल का था और दो हज़ार चौबीस का एग्ज़ाम किस लेवल का हो सकता है, तो दीज आर डिफरेंट थिंग्स, क्योंकि जो चीज़ अभी हुई नहीं उसके बारे में प्री प्रिडिक्शन नहीं कर सकता, और जो चीज़ हो चुकी उसके बारे में ज़्यादा बोल के फ़ायदा नहीं, बिकॉज मुझसे ज़्यादा आप लोगों को पता है जिन्होंने एग्ज़ाम दिया, जो तैयारी कर रहे हैं कि 2023 का पेपर कैसा था, खुद में एक चैलेंज था, क्लियर। तो हम सिर्फ उम्मीद कर सकते हैं कि 2023 का जब पेपर था वही ऐसा ही लगभग पेपर 2024 में भी रहे, क्योंकि हम जो तैयारी कर रहे हैं ना वो तैयारी जब भी काम में आएगी जब पेपर अच्छा होगा। बिकॉज जो बच्चे अभी से तैयारी शुरू कर रहे हैं उन्हें क्या फ़ायदा, उन्हें क्या फ़ायदा, उनके तो मार्क्स मुझे पता आने ही आने हैं। बट अगर एक मिनट के लिए भी आपने अब यहाँ पे थोड़ा सा भी अपने आप को शांत किया या कहूँ एग्ज़ाम से प्रिपरेशन से दूर हुए तो दिक्कत हो सकती है कहीं ना कहीं, ठीक है। तो रेगुलर <coughs> बने रहने के लिए क्या हो सकता है, रेगुलर बने रहने के लिए क्या हो सकता है, ये हो सकता है आप हमारे न्यू बैच से जुड़ सकते हैं। देखिए मैं आपको डिटेल में बताऊंगा एक एक चीज़, इस बैच में हम क्या करवाएंगे और कैसे करवाएंगे और कैसे आप 90-100 प्लस मार्क्स पे पहुंच सकते हैं इजीली विदाउट आपकी जीएस की किसी भी तैयारी को छेड़े या किसी भी टॉपिक को विदाउट छेड़े। कैसे देखो, टाइमिंग क्या है सबसे पहले आपकी इस बैच की टाइमिंग है भाई तीन से लेके साढ़े चार तक, ठीक है, तीन से लेके साढ़े चार इसकी टाइमिंग है। ये चार दिन है अभी आपके पास, ठीक है। टोटल लेक्चर इसमें है 180 प्लस लेक्चर, ठीक है। अब आपके पास इसमें 90 जो है ना, 90 लेक्चर एक्चुअली ऑनलाइन।
प्लस ऑफलाइन बैच है आपका। अगर ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है तो इसमें क्या मिल रहा है, 180 लेक्चर्स कैसे मिल रहे हैं, किस रूप में? एक्चुअली इन 180 लेक्चर्स को दो में तोड़ा होगा, 180 प्लस 90 डेडिकेटेड लेक्चर तो आपको मिल रहे हैं आपके लाइव बैच में, और जो 90 प्लस लेक्चर्स हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्म में ऑलरेडी पड़े हुए हैं, ठीक है। <clears throat> उस रिकॉर्डेड फॉर्म को भी मैं कैसे देखता हूँ, देखो ये 90 लेक्चर में 50 आपके क्वांटी के लेक्चर है, 25 लॉजिकल के और 15 आपके इंग्लिश के लेक्चर हैं, ठीक है साथियों। नेक्स्ट है मेरे पास प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने पड़े अपने पास, 15 जो प्री अपलोडेड है। नेक्स्ट आपके पास एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं, 50 प्लस। उसके बाद क्या है, लाइव मेंटरशिप सेशंस कितने हैं आपके पास, 30 प्लस। तो इतना सारा डेटा तो आपको मिल रहा है। कोई डाउट हो, कोई तकलीफ हो या कुछ भी पूछना हो, nine five one triple seven one six five one पे कॉल कर सकते हैं या इस नंबर पे व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। दोनों फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल है। डन। अब इसके अलावा, अब आपको सर इसके अलावा बहुत कुछ है। देखो इसमें आपको मिलता क्या है, इसमें आपको वीकली शेड्यूल मिलेगा, ठीक है जी। इसमें आपको वीकली शेड्यूल है, मतलब वीकली शेड्यूल आपको ये पता चलेगा आने वाले हफ्ते के आपके लेक्चर्स कौन कौन से हैं, ये अपकमिंग वीक के आपके लेक्चर कौन कौन से हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है इसमें, अगर अपकमिंग वीक के शेड्यूल है तो उस लेक्चर में जो पर्टिकुलर लेक्चर में उसमें आपको क्या मिल रहा है, उस लेक्चर में आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिल रही हैं। सबसे पहले आपको मिलेगी क्लास पीडीएफ। क्या मिलेगी बच्चों, क्लास पीडीएफ। मतलब क्लास पीडीएफ क्या है, जो टॉपिक मैंने क्लास में करवाना है वो ऑलरेडी आपको पीडीएफ फॉर्म में मिलेगा। अगर वो कुछ क्वेश्चन है तो अनसॉल्व क्वेश्चन होंगे, थ्योरी है तो उसमें थ्योरी लिखी रहेगी। नेक्स्ट क्या है, रिसोर्सेज। अभी रिसोर्सेज क्या है, रिसोर्सेज चैप्टर का वो पार्ट है जिसमें कुछ थ्योरी हो सकती है, कुछ एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, कुछ ऐसे वाइटल पॉइंट्स हो सकते हैं जो आपको काम आएंगे, ठीक है। नंबर 3 पे है आपके पास प्रैक्टिस शीट। क्या आपके पास प्रैक्टिस शीट, ठीक है। अब ये जो बैच 4:30 तक है, ये एक्चुअली है आपका 5 बजे तक। ये 30 मिनट में ना, ये 30 मिनट में हम इस प्रैक्टिस शीट को ही डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या है, हाँ इसके बाद भी है, इसके बाद आता है आपका वीकली टेस्ट। वीकली टेस्ट बोले तो जो आपने पूरे वीक में किया उसका एक छोटा सा नन्ना मुन्ना टेस्ट संडे को 1 बजे होता है, ठीक है, 1 बजे होता है, और उसका वीडियो सोल्यूशन भी मिलता है आपको।
और उसी का टेस्ट का वीडियो सोल्यूशन भी आपको अपडेट हो जाता है। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें जो इस करंट बैच के साथ आपको मिल रहे हैं। तो प्लीज़ अगर कोई डाउट हो nine five one triple seven one six five one पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, टीम आपसे जुड़ेगी। डन। नेक्स्ट के इस वीडियो के नीचे आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, उस व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कीजिए, फायदा मिलेगा आपको। ठीक है, चलिए चलिए जी, पहला क्वेश्चन 2020 के पेपर के, दो हज़ार सॉरी इक्कीस के पेपर के पहले question. In a group of 120 person, 80 are Indian and rest are foreigners. Further 70 percent in the group can speak English. The number of Indian who can speak English. ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया हुआ, किसमें कौन से साल में आया था वो प्लीज़ मुझे मेंशन कीजिएगा अगर आपने पिछले सालों के पेपर देखे तो। भाई 120 परसेंट है, ठीक है, जिसमें 80 के इंडियन है, तो फॉरेनर्स कितने हुए? डेफिनेटली 40 हुए। चलिए, further 70 percent in the group can speak English. देखो टोटल जो 70 है ना वो क्या बोल सकते हैं? इंग्लिश। अब क्वेश्चन में पॉसिबिलिटी क्या पूछे, देखिए the number of Indians who can speak English is, वो कह रहा है कितने इंडियन ऐसे जो इंग्लिश स्पीक इंग्लिश बोल सकते हैं, स्पीक सकते हैं, स्पीक सकते हैं ना, हिंदी में इंग्लिश है ना। चलो तो का पार्ट देखो, इसका मतलब क्या है। सपोज करो मैंने बोला 40 के 40 फॉरेनर्स मेरे पास इंग्लिश बोलने वाले हैं, ऑल इंग्लिश। टोटल कितने चाहिए भाई अपने को? 70। तो डेफिनेटली क्या होगा, <coughs> 30 मेरे को यहाँ से चाहिए, कम से कम 30। मैंने मैक्सिमम पॉसिबिलिटी लिया, क्या पता 40 से कम भी हो, क्या पता 30 हो। अगर यहाँ पे 30 फॉरेनर्स ऐसे हुए जो इंग्लिश बोलने वाले, तो इंडियंस कितने 40 बोलेंगे, इन्हीं में से है टोटल। ठीक है, इसका मतलब इंडियंस मिनिमम 30 बोल सकते हैं, मैक्सिमम कितने बोल सकते हैं? 70 के 70 इंडियंस भी बोल सकते हैं, तो और लैंग्वेज हो फॉरनर, जरूर थोड़ा इंग्लिश हो। तो आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर 30 और मोर, मतलब कम से कम 30 तो हैं, 30 प्लस भी हो सकते हैं। कितनी रेंज बनेगी? 30 से लेके 70 तक। 30 तो कम से कम इंडियंस ऐसे हैं तो हमारे पास क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इंग्लिश बोल रहे हैं। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे पास। चलो, consider all three digit numbers without repetition of digits obtaining using three non zero digits which are multiple of three. मतलब मल्टीपल ऑफ 3 चाहिए मुझे। Multiple of three, let S be their sum. Which of the following is are correct? S is always divisible by 74, S is always divisible by 9. Select the correct answer using the using the code below. Clear? चलिए जी देखते हैं इसको हम जरा।
चलिए देखो, उसने साफ साफ दो तीन शब्दों में बोला है मुझे, ये नंबर सिस्टम का बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। सबसे पहले वो तीन डिजिट का नंबर होना चाहिए और मल्टीपल ऑफ थ्री। अब मल्टीपल ऑफ थ्री का मतलब क्या है? मल्टीपल ऑफ थ्री देखो, obtain using three non zero digits which are multiple of three, मतलब ऐसे डिजिट्स जो भाई तीन के मल्टीपल में हो, सीधी सी बात है। वो कौन कौन से हो सकते हैं पहले देखो मैं बताता हूँ। थ्री सिक्सटी नाइन हो सकता है, हो सकता है, ठीक है। फिर क्या होता है, थ्री नाइन्टी सिक्स होता है, एक पेयर बन गया तीन सौ वाला, छः सौ वाले पे आओ, six thirty nine six ninety three, ये हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। फिर क्या हो सकता है, nine thirty six nine sixty three, ये तीन ही बनते हैं, बात खत्म। क्योंकि देखो आपके पास क्या दिया है कि डिविजिबल बाय सेवेंटी फोर। अब जब जैसे इसको ऐड करना आपने कितना हो, तीन तीन छः छः बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह नौ सत्ताईस और नौ कितना हो छत्तीस हो गया, नौ छः पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह नौ सत्ताईस, सत्ताईस तीस छत्तीस है तीन सौ साठ, तीन छः नौ नौ अठारह अट्ठारह और सॉरी तीन छः नौ नौ अठारह उन्नीस बीस इक्कीस, इक्कीस और नौ कितना हो गया तीस और छः छत्तीस, तो कितना हो गया सिक्स छः तीन नौ, तो थ्री नाइन नाइन सिक्स। तो देखो थ्री नाइन नाइन सिक्स नौ नौ अठारह और सत्ताईस है ना, तो ये नौ से तो डिविजिबल है। अब आपको ये चेक करना है कि क्या ये सेवेंटी फोर से, देखो सेवेंटी फाइव के दो को प्राइम अगर मैं फैक्टर बनाऊँ ना, एक बनेगा दो एक बनेगा थर्टी सेवन, तो ये एक इवन नंबर है तो डेफिनेटली वो दो से तो डिविजिबल है। अब मुझे ये चेक करना है क्या ये थर्टी सेवन से डिविजिबल है, तो इसको मैं कैसे लिखूंगा, थर्टी सेवन हंड्रेड प्लस ऑफ सैंतीस अठतीस उनतालीस two ninety six by thirty seven, ऐसे लिखूंगा मैं इसको। ये नंबर क्या है एक्चुअली मेरे पास, तीन सौ सत्तर माइनस ऑफ चौहत्तर डिवाइडेड बाय थर्टी फोर, ये जाएगा दस से, ये जाएगा किससे, दो से, डेफिनेटली ये नंबर भी जा रहा है आपके पास, क्लियर। तो आंसर कितना आ गया भाई, इससे भी जा रहा है इससे, तो आंसर क्या both one and two is the right answer. इस तरह में किस तरह के क्वेश्चंस के लिए ना थोड़ा लॉजिकली आपको सोचना पड़ेगा, ऐसे नहीं कि हवा में तीर चला के होगे। क्यों मैं हमेशा बोलता हूँ इस तरह क्वेश्चन मुश्किल है। रीज़न क्या है इस तरह क्वेश्चन को मुश्किल कहने का? रीज़न ये है कि आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा कि तीन डिजिट के भैया मल्टीपल चाहिए मेरे को, तो सौ दो सौ वाला हटा दीजिए, तीन सौ वाला भी, चार सौ वाला भी नहीं आएगा, पाँच सौ वाला भी नहीं आएगा, सात सौ आठ सौ वाला भी नहीं आएगा, फिर कौन सा आएगा आपके पास? तीन के मल्टीपल में तीन सौ वाला नंबर आएगा, दो सौ वाले क्यों लेने मुझे, क्लियर। चलिए जी नेक्स्ट क्या है, There are two classes A and B having 25 and 30 students respectively. In a class A, highest score is 21 and lowest score is 17. In class B, the highest score is 30 and lowest score is 22.
Four student are shifted from class A to B. Consider the following statement. The average score of class B will definitely decrease. The average score of class A will definitely increase. Which of the following statement? Only one, only two, both one and two, neither one and two. देखो बोथ तो हो नहीं सकता, एक ही टाइम पे इंक्रीज और डिक्रीज नहीं हो सकती कोई चीज़, क्लियर। और ये भी खत्म है क्योंकि या तो इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी, तो डेफिनेटली मेरे पास ये दो ऑप्शन बनते हैं, या तो एक या दो। देखो सबसे पहली बात, जो ए है, एक ही रेंज पता करो कहाँ से कहाँ तक है। Highest score is twenty one, lowest is seventeen, यानी सत्रह से लेके इक्कीस तक। मैं मान के चलता हूँ कि हर बच्चे के इक्कीस होंगे, सत्रह से लेके से मैंने एक बार मान लिया कि इक्कीस, ठीक है। चलो मैं बी की बात करता हूँ। बी के लिए क्या है, in a class B the highest score is thirty, lowest is twenty two, यानी ट्वेंटी टू से कितना है थर्टी। मैं मानता हूँ यहाँ पे हर बच्चे के बाईस नंबर है, मैं कंडीशन लेके चल रहा हूँ। इस केस पहले जो छोटे वाला उसमें मान के चला भाई सबसे जब इक्कीस इक्कीस नंबर है, छोटे वाले बाईस, क्योंकि मुझे कंसीडर करवाना है कि क्या कोई चेंज होगा। देखो सीधी सी बात है, अगर बी वाले को मैं देखूं हर बच्चे के अगर बाईस मार्क्स हैं तो बाईस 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 बाईस, अगर बाईस से ज्यादा वाला आएगा तो इसकी बढ़ेगी, इसकी एवरेज बढ़ेगी। अगर बाईस से छोटे वाला तो डेफिनेटली डिक्रीज होगी। तो इसमें क्या हो रहा है, इसके लोवेस्ट रेंज से भी छोटे वाले आप क्या क्या बोला इसने, in a class B the highest score is thirty, lowest four student of four student are shifted from A to B. A से बी में जा रहे हैं चार, जिनके मार्क्स क्या हैं, जिनके मार्क्स ही कम है, इस जरूर थोड़ा ना इक्कीस से अठारह भी हो सकते हैं, सत्रह सोलह पंद्रह कितने भी हो सकते हैं। बस ये डेफिनेटली कि इस बाईस से तीस की रेंज में नहीं है, तो डेफिनेटली क्या होगा भाई, the average of class B will definitely decrease, option number A, यानी ओनली ए, बी मेरा नहीं होगा, ओनली ए, क्लियर। तो ये थोड़ा सा लॉजिकल था, थोड़ा सा माइंड को स्टेबल रख के करने वाला क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, क्लियर। चलिए very interesting question. Next question जो है मेरा क्या दिया है, replace the incorrect term by the correct term in the given sequence. Three two seven four thirteen ten twenty one eighteen thirty one twenty eight forty three forty, फिर और टर्म से even terms follow the same pattern. अब देखो उसने अगर ये बात दे दी ना तो मेरे हिसाब से उसने सारा क्वेश्चन दे दिया आपको। अगर ये ना देता तो भाई क्वेश्चन नहीं देता। देखो मेरे पास क्या है, three two seven four thirteen ten twenty one eighteen thirty one twenty eight forty three और फोर्टी, यही है। अगर आप ध्यान से देखो ऑड टर्म कौन सी है, ऑड ऑड टर्म वाली सीक्वेंस कौन सी है मेरे पास, three seven thirteen twenty one thirty one forty three, यही है।
और इवन वाली कौन सी है बेटा? ये अपनी ऑड वाली है। इवन वाली कौन सी है? दो, चार, दस, अठारह, अट्ठाईस एंड चालीस, यही है। देखो यहाँ पे क्या है, चार का डिफरेंस, यहाँ क्या है छः का डिफरेंस, यहाँ कितना है आठ का डिफरेंस, यहाँ कितना दस का डिफरेंस, और यहाँ कितना मेरे पास बारह का डिफरेंस। ये मोटे मोटे डिफरेंस है मेरे पास, चार से आठ दस बारह। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, देखो यहाँ पे दो का डिफरेंस, छः का डिफरेंस, आठ का डिफरेंस, दस का डिफरेंस और बारह का डिफरेंस, यही है। इसका मतलब अगर मैं पहली बार देखूँ यहाँ पे कितने का होना चाहिए, चार का डिफरेंस, तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, दो की जगह मुझे कितना चाहिए, जीरो, ऑप्शन नंबर ए। <coughs> मेरे हिसाब से भाई एग्जामिनर मूर्ख है, उसने ये लाइन दी, अगर ये लाइन नहीं देता ना फिर मैं मानता है क्वेश्चन आसान था, अब मुश्किल था। अब उसने दे दिया तो उसने ऑलरेडी बता दिया कि हाँ भैया क्वेश्चन तो ऐसे चलेगा, क्लियर। तो थोड़ा सा ट्रिक था क्वेश्चन में। चलिए नेक्स्ट क्या है मेरे पास, चलिए एक मिनट, ये शायद, चलिए चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट है मेरे पास abhipedia micro course. अब माइक्रो कोर्स क्या है मेरे पास, माइक्रो कोर्स क्या है मेरे पास बताएंगे प्लीज मुझे। हाँ जी, what is micro course? Micro course एक यूनिक कॉन्सेप्ट है abhipedia का, जहां पे आपको कुछ डिफरेंट नहीं करना, आपको बेसिक से जुड़े रहना है। मतलब कहने का क्या मतलब है, भाव क्या है इसका, कि आपको कुछ अलग नहीं करना, आपको सिर्फ और सिर्फ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को करना है। कहने का मतलब क्या, देखो जैसे आज हमने क्वेश्चन किया वो थ्री वाला, अब इस क्वेश्चन का बेस कैसे पता चले कि हाँ यही करना है, कुछ और नहीं करना, क्योंकि मेरे पास थ्री डिजिट बोला तो तीन के मल्टीपल वाले बड़े सारे आते हैं, बट अगर आप बेसिक से इसे करना चाहते हैं तो नंबर सिस्टम बहुत अच्छे से करना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसीलिए abhipedia लेके abhipedia micro courses की बच्चों का एक्स्ट्रा ना टाइम लगे ना उनका बेफजूल में पैसा खराब हो। कहने का मतलब क्या, आप वही टॉपिक करें जो आपको करना है, एक्स्ट्रा आप ना पढ़ाई पे टाइम वेस्ट करें। मतलब देखो कई बार होता क्या है, <coughs> जब मेरे जैसे मुझे प्रॉफिट एंड लॉस बड़ा पसंद है, सपोज करो मुझे प्रॉफिट लॉस बड़ा पसंद है, मैंने नंबर सिस्टम के चक्कर में कहीं से पूरा कोर्स परचेज कर लिया, तो होगा क्या उसमें, उसमें होगा ये कि जब मैंने परचेज तो कर लिया, पर जब मुझे प्रॉफिट लॉस के क्वेश्चन दिखेंगे ना, मुझे मजा आएगा उनको सॉल्व करने में, क्योंकि मुझे वो अच्छे से आता है। वो मेरा टाइम खराब होगा, ये कंफर्म आप करोगे ही करोगे, नंबर सिस्टम करोगे जरूर, बट बाद में, बट उसका फायदा क्या है, टाइम तो उतना ही वेस्ट हुआ। तो क्या करो, abhipedia micro course आपको मौका दे रहा है अभी भी कि आप सिर्फ और सिर्फ नंबर सिस्टम को करो, आपको कुछ और नहीं करना। ठीक है, कैसे उसका मैं डिस्क्रिप्शन पूरा आपको बताऊंगा, कैसे करना है, कैसे अवेल कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। क्लियर।
चलिए choose exam civil service C सारे सब्सक्रिप्शन, आपका video course, test course and micro course. चलिए दस डिजिट का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं और जो मैं व्हाट्सएप ग्रुप की बात कर रहा हूँ यहाँ पे क्लिक करके भी डायरेक्टली आप उसी व्हाट्सएप ग्रुप पे लिंक पे पहुँच जाएंगे। क्लियर? जैसे मैं बात करूँ यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर डालिए, कॉल मी या व्हाट्सएप, जैसे आप कंफर्टेबल है टीम वैसी आपसे जुड़ेगी। क्लियर? कुछ नहीं करना, कहीं फ़ोन नहीं करना आपको, ठीक है, क्योंकि आप we don't have any customer care, हमारा ही नंबर आपका नंबर हमारा कस्टमर केयर नंबर बन जाता है, ज़रूरत नहीं है। ठीक है, देखिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात की जाए, थ्री ट्रिपल फाइव का पूरा बंडल है। क्लियर? जैसे हम नंबर सिस्टम की बात करूं तो बेटा सिर्फ और सिर्फ तीन सौ चौबीस रुपये का है, दस लेक्चर्स मिलेंगे, नो वेब नोट्स और चार सौ इक्कीस आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल रहे हैं। क्लियर? और आपको यहाँ पे थोड़ा सा क्या है, थोड़ी सी मिठाई आपको खाने को मिल रही है, है ना। पहले का सीजन है, थोड़ा मिठाई खाइए, मतलब छः मिनट का फ्री ट्रायल लीजिए। ट्रायल लेने का कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो अगर नहीं भी परचेज करना तो ट्रायल तो छः मिनट में क्या आपका कुछ ऐसी वाइटल इन्फॉर्मेशन मिले जो आपको काम है एग्जाम में, हमारा तो काम ही यही है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, जैसे सिंप्लीफिकेशन की बात करेंगे ऑलमोस्ट पंद्रह से सोलह परसेंट है, एक सौ चौदह रुपये में चार लेक्चर, एक वेब नोट्स और सत्रह मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। जैसे परसेंटेज की बात करेंगे ऑलमोस्ट वन सिक्सटी सेवन का है, चार लेक्चर, चार web note, two seventy seven multiple choice question है इसमें। परमुटेशन कॉम्बिनेशन जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं आप, एक सौ पच्चीस रुपये तीन लेक्चर, तीन वेब नोट्स, एक सौ सतासी, one eighty seven multiple choice question और छः मिनट का ट्रायल आपको इसके साथ फ्री मिल रहा है। क्लियर है? चलिए, जैसे इसी तरीके से सारे चैप्टर्स हैं मेरे पास। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपसे, जैसे लॉजिकल रीजनिंग एंड एनालिटिकल एबिलिटी, जैसे टू सिक्स फोर सिक्स छब्बीस सौ चालीस रुपये का पूरा है। पजल टेस्ट कितने का, टू फोर्टी फाइव का। रैंकिंग एंड ऑर्डर कितने का, एक सौ तीस का। कौन सा सेट आपका ऐसा है पिछले पाँच दस साल में जहाँ से रैंकिंग एंड ऑर्डर का क्वेश्चन नहीं आया? हर जगह आता है, ऑलमोस्ट तेरह percent. Statement conclusion almost eight percent, direction sense एक सौ सत्रह रुपये का, पाँच लेक्चर, दो वेब नोट्स और एक सौ चालीस multiple choice question. Web notes में चैप्टर की थ्योरी मिलेगी आपको बहुत बढ़िया वाली, करके देखिएगा, मज़ा आ जाएगा। क्लियर? उसी तरीके से आपको इंग्लिश का भी माइक्रो कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। देखिए इंग्लिश का माइक्रो कोर्स तरफ चलें जरा हम, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो ही हैं आपके पास, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, वर्ड बिल्डिंग। मेरे हिसाब से दोनों हर बच्चे को करना चाहिए। पचास पचपन रुपये अगर खर्च लोगे एक्स्ट्रा कुछ नहीं होगा, बिकॉज कॉम्प्रिहेंशन में वोकेबलरी भी यूज हो जाती है कई बार, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलिए जैसे मैं बात करूँ, ये वाला बैच आपको मिलेगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा बेटा आपको। ठीक है, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने पार कर दिया, इस दरिया को पार कर दिया बहुत ही आसानी से। और जो अभी रिसेंट की सिलेक्शंस हैं जब से सी सेट हुए, इनमें से एक भी बच्चा ऐसा नहीं इन्हें सी सेट क्वालिफाई किए भी ना गए हो। बट इन बच्चों की एक खास बात थी, इन्होंने जीएस के साथ सी सेट को ऐसे तैयार किया कि इनको पता चला कि एक्चुअली में पढ़ना कैसे, क्योंकि इनमें से एक भी बच्चा ऐसा नहीं था, बिलीव मी, जिन्होंने एक दो महीने तीन महीने पहले सी सेट किया हो। ये शुरू से पढ़ रहे थे, इनको पता था वो सी सेट नहीं है, वो पूरे एक साल की मेहनत है हमारी।
तो पता था एक साल की मेहनत है, वो सी सेट नहीं है। तो आप गलतफहमी मत रहिएगा कि वो सी सेट है, वो आपसे ये एक साल की मेहनत है। समझ आ गई बात? देखिए मैं नेक्स्ट बोलूँ, अब इन बच्चों के स्वर्णिम शब्द, बिकॉज अभी अधिकारी बन चुके हैं भाई, आईएएस ऑफिसर हैं, तो these are their golden words, स्वर्णिम शब्द है इनके, तो पढ़िए, आपको बहुत कुछ पता चलेगा हमारे बारे में, इनके व्यूज़ के बारे में और इन्होंने किस लेवल पे जाके तैयारी की। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिए। Thank you. और सारे लिंक, चाहे वो व्हाट्सएप ग्रुप का हो बेटा, चाहे वो फुल कोर्स का हो, चाहे माइक्रो कोर्स का हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेंगे आप। Thank you. कोई दिक्कत हो तो आप कॉल या मैसेज कर सकते हैं। Thank you.